बड़े और छोटे की पहचान आईए, हम बच्चों को आसपास की बड़ी और छोटी वस्तुओं के उदारनों की पहचान कराएं आज तीनू चुहा और मीनू बिल्ली एक साथ खेल रहे हैं खेलते खेलते उन्हें भूख लग गई चलो तीनू, कुछ खाते हैं हाँ मीनू, भूख तो मुझे भी सोर से लगी है रसोई में चलते हैं, वहाँ खाने को ब्रेड होगी मीनू और टीनू दोनों रसोई में जाते हैं वहाँ दो ब्रेड रखी हुई थी, एक छोटी और एक बड़ी बच्चों, क्या आप पता सकते हैं कि इन में से कौन सी ब्रेड छोटी है और कौन सी बड़ी? आए देखें जी हाँ, आपने सही सोचा बच्चों, ये वाली ब्रेड बड़ी है और ये वाली छोटी मीनू बिल्ली उन दोनों में बड़ी है, तो वो बड़ी ब्रेड ले लेती है और टीनू छोटा है, तो वो छोटी ब्रेड ले लेता है खाने के बाद टीनू और मीनू खूब खेलते हैं और फिर अपने अपने घर के लिए चले जाते हैं बच्चों ये रहा मीनू का घर और ये रहा टीनू का घर क्या आप बता सकते हैं कि इन में से किसका घर बड़ा है? आईए देखें जी हाँ, आपने सही सोचा बच्चों मीनू का घर टीनू के घर से बड़ा है और टीनू का घर मीनू के घर से छोटा है तो बच्चों, आपने देखा कि मीनु पिल्ली पड़ी है तो उसने बड़ा ब्रेड खाया और उसका घर भी बड़ा है पीनु चुहा छोटा है तो उसने लिया छोटा ब्रेड और उसका घर भी छोटा है बच्चों की कॉपी में आज की तारीक और यहां पर दी गई वस्तुओं को उतारिए और उन्हें छोटी वस्तुओं को गोला करने के लिए कहिए कार्य करने के बाद कॉपी की एक तस्वीर लीजिए और उसे वाट्साप ग्रूप पर भेज दीजिए